हार्दिक ने एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन बड़ी गलतियों को सुधारा, Rohit को कप्तानी थमाया, MI की झोली में ipl 2024 की पहली जीत डाला। जी हां, एक कहावत MI वर्सेस डीसी मुकाबले को देखकर याद आती है, हार्दिक पांड्या की कप्तानी को देखकर याद आती है, जो हमारे गांव देहात में अक्सर प्रयोग होता है कि लौट कर बुद्धू घर को आए। जी हां, इस मुकाबले में अगर हम हार्दिक पांड्या की कप्तानी पर नजर डालें तो उन्होंने जो पहले तीन मुकाबले में बड़ी गलतियां की थी, अपने एटीट्यूड के कारण वो अपना वर्चस्व जो जमाना चाहते थे मुंबई इंडियंस में, उन्होंने वो चौथे मुकाबले में सुधार किया। एक नहीं बल्कि तीन गलतियों में सुधार करते हुए MI टीम के झोली में पहली जीत डाल दी है। बेहतरीन प्रदर्शन रहा बतौर कप्तान हार्दिक पांड्या का, बतौर बल्लेबाज मुंबई इंडियंस के खिलाड़ियों का और बतौर गेंदबाज मुंबई इंडियंस के गेंदबाजों का। बहुत ही बेहतरीन यहां पर खेल दिखाया, ऑलराउंड प्रदर्शन आया, चाहे हम गेंदबाजी विभाग की बात करें, चाहे बल्लेबाजी विभाग की, चाहे हार्दिक पांड्या की कप्तानी की, सब कुछ सटीक बैठा और पहली जीत मुंबई इंडियंस की झोली में आ चुकी है। इस मुकाबले में दिल्ली कैपिटल्स को उनतीस रनों से मात दी है और हार्दिक पांड्या ने जो पहले तीन मुकाबलों में बड़ी गलतियां की थी उनमें सुधार किया है और उन्हीं तीन गलतियों पर हम चर्चा करने वाले हैं कि क्या-क्या पहले तीन मुकाबलों में गलतियां उन्होंने की, फिर कैसे उनको इस मुकाबले में सुधार करते हुए नजर आए, अपने ईगो को दूर किया, अपने निगेटिव एटीट्यूड को दूर किया और फिर रिजल्ट साफ दिख गया कि मुंबई इंडियंस जो ऑन द पेपर काफी मजबूत दिख रही थी वो फील्ड पर भी काफी मजबूत टीम है। अब ये देखना दिलचस्प रहे, रहेगा कि ये जो जीत की राह पर मुंबई इंडियंस लौटी है वो कितने देर तक कायम रह सकते हैं, कितने देर तक हार्दिक पांड्या अपनी गलतियों को दरकिनार करके आगे बढ़ सकते हैं, ये देखना दिलचस्प रहेगा। लेकिन अगर हम इस मुकाबले की बात करें तो उन तीन गलतियों पर चर्चा कर लेते हैं, देख लेते हैं कि आखिरकार हार्दिक पांड्या ने क्या-क्या गलतियों में सुधार किया और कैसे मुंबई इंडियंस से मुकाबला जीत पाई। पहले गलती की बात करें तो पहला काम हार्दिक ने किया कि प्लेइंग इलेवन का सही चुनाव किया। इनके सर पर मफाका का बुखार चढ़ा हुआ था, अपने प्लेइंग इलेवन को बहुत ही बुरी तरीके से ये हिला चुके थे, डुला चुके थे, क्योंकि इनको मफाका को खिलाना था, इनको Rohit के गेंदबाजों का प्रयोग नहीं करना था। पहले दो मुकाबलों में तो इन्होंने माधवाल तक को दरकिनार किया, अलग-अलग ल्यूक वुड को कभी खिलाया, कभी अन्य गेंदबाजों को खिलाया, लेकिन माधवाल जैसा बेहतरीन विकेट टेकिंग गेंदबाज को नहीं ये चुन रहे थे। उसके बाद मफाका का बुखार तो उतर ही नहीं रहा था, रोमारियो शेफर्ड जैसा बेहतरीन फिनिशर आप डग आउट में बैठा कर रखे हुए थे और रोमारियो शेफर्ड किसी भी दिन मफाका से बेहतर गेंदबाजी दो ओवर का कर सकते हैं। वहां पर चौथे मुकाबलों में तब्दीली देखने को मिली, उस गलती को सुधारा। हार्दिक समझ गए थे कि मफाका से बेहतर विकल्प रोमारियो शेफर्ड किसी भी दिन होंगे। आज अगर शेफर्ड ना होते तो यह मुकाबला कंफर्म था कि मुंबई इंडियंस हार जाता, क्योंकि आप देख रहे थे कि मुकाबला बिल्कुल ही डीसी लड़ाई लड़ रहा था। वो तो बुमराह का चार ओवरों का स्पेल रहा नहीं तो भैया ये 235 भी कम पड़ जाते।
लेकिन रोमारियो सेफर्ड की 10 गेंदों पर 40 रनों की पारी और चार ओवरों में बुमराह की 22 रनों की गेंदबाजी उसने इज्जत बचाई है। और यह फैसला कैसे हुआ? प्लेइंग इलेवन का सही चुना हुआ, मफाका को बाहर किया गया, नबी को अंदर लाया गया, डेवाल्ड ब्रेविस को बाहर किया गया और यहां पर जीत आई, उसका परिणाम मिला। बात करें दूसरे बड़ी गलती की तो बुमराह का सही तरीके से प्रयोग हार्दिक पांड्या अभी तक तीन मुकाबलों में नहीं कर पा रहे थे। उनको समझ नहीं आ रहा था कि बुमराह को कहां इस्तेमाल किया जाए, कब इस्तेमाल किया जाए, किस परिस्थिति में इस्तेमाल किया जाए। लेकिन तीन गलतियों के बाद, तीन मुकाबलों में गलतियों के बाद उन्होंने सीख लिया कि बुमराह को शुरुआत की एक ओवर में, रोहित का टेम्पलेट था ये कि शुरुआत के एक ओवर में बुमराह को लगाते थे, फिर मिडिल के एक ओवर में लगाते थे, फिर एक ओवर कहीं जब विकेट की एकदम सख्त दरकार थी तब लगाते थे और एक ओवर डेथ का रखते थे। आज वही हुआ, उससे भी कहीं बेहतर तरीके से बुमराह का इस्तेमाल करते हुए दिखे हार्दिक पांड्या कप्तान। अठारहवां ओवर लगाया, उन्नीसवें और बीसवें के लिए नहीं रुका, नहीं रुके वो। क्यों? वो जानते थे कि अगर अठारहवें ओवर में अगर मैं रन गति पर लगाम लगा दूंगा तो ये जो रिक्वायर्ड रन रेट है वो स्काई रॉकेट की तरह आसमान छू जाएगा, कम से कम तीस रन पर ओवर चाहने लगेगा, फिर मेरा कोई भी साधारण सा गेंदबाज ये रन बचा सकता है। तो बुमराह का आज बेहतर इस्तेमाल हुआ, जिस वजह से MI टीम ये मुकाबला जीत पाई है। वहीं तीसरे जो बड़ी गलती हो रही थी हार्दिक पांड्या से, वो उनके एटीट्यूड के कारण हो रही थी, उनके निगेटिव माइंडसेट के कारण हो रही थी, उनके ओवर कॉन्फिडेंस के कारण हो रही थी, और वो गलती आज नहीं दिखी। वहां पर हार्दिक पांड्या काफी ही हंसमुख दिखे। वो एटीट्यूड जो हार्दिक पांड्या में नजर आता था, वो और ओवर कॉन्फिडेंस जो नजर आता था, वो नहीं दिखा। और हर वक्त उन्होंने अपनी कप्तानी में यह इंश्योर किया कि भैया मुकाबला कभी भी पलट सकता है, जिस वजह से दबाव 20 ओवर तक बनाना जरूरी है। और वही हुआ। रोहित का सुझाव लिया गया, सलाह लिया गया, रोहित को पूरी छूट दी गई कि आप फील्ड को सेट करिए, आप गेंदबाजों को गेंदबाजी लगाइए, आप उनको सुझाव दीजिए, आप मुझे बताइए कि कहां पर कप्तानी में कमी हो रही है। और जो statement हार्दिक ने दिया था कि रोहित का हाथ मेरे कंधे पर हमेशा रहेगा, वो आज दिखा। रोहित का हाथ साफ तौर पे हार्दिक के कंधे पर दिख रहा था, हार्दिक को सुझाव मिल रहा था रोहित द्वारा। जब गेंदबाज पिटाई लग रही थी गेंदबाजों की, तो वहां पर रोहित अपना विचार साझा करते हुए दिख रहे थे। ऐसा लग रहा था कि मानो आज रोहित ही कप्तान हो, हार्दिक ना हो। तो भैया रोहित को खुली छूट मिली, एटीट्यूड को दू, दूर किया गया, मेल मिलाप खिलाड़ियों में दिखा, एकजुटता दिखी, गठबंधन दिखा, जिस कारण से ये जीत आई है। जब आप एक दूसरे के लिए खेलना शुरू कर देते हो, खुशियों का माहौल आ जाता है, तो जीत ज्यादा दूर नहीं रहती है। और MI team on the paper बहुत मजबूत है, उनको हरा पाना और MI टीम इतनी मजबूत टीम होकर प्लेऑफ में न पहुंच पाना अपने आप में बड़ा फेलियर होता। ये जीत आई है, देखना दिलचस्प रहेगा रहेगा कि कितने दिनों तक ये जीत का जो खुशनुमा माहौल है वो बना रहेगा, कितने दिनों तक MI इसी तरीके से बेहतर प्रदर्शन करती आएगी और कितने दिनों तक हार्दिक अपनी कप्तानी को इसी चलायमान रख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में कमेंट दाग दीजिएगा कि MI की इस जीत से आप कितने खुश हैं और क्या MI प्लेऑफ में जगह बना सकता है या नहीं बना सकता है। मिलते हैं अगली रिपोर्ट में, तब तक आप अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।